Hey guys what's up finally आज हम लोग अगेन खेल रहे हैं Minecraft एंड आज की वीडियो बहुत औसम होने वाली है। भाई सबसे पहले मेरी एक्सपी देखो वन थाउज़ेंड है। लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने किया था। भाई बहुत टाइम लगा था तो नहीं देखा तो जाके देख लो। आज मैं एक सुपर smelter बनाने वाला हूँ, ठीक है एंड उसके लिए मेरे को ढेर सारे वुड चाहिए रहेंगे। एंड मैं वो बनाने वाला अपने stone farm के लिए। बेसिकली मेरे को ना यार, मेरे जो कॉबल stone farm है उससे बस और बस स्टोन्स मिलते हैं आई मीन कबल स्टोन्स मिलते हैं बट साथ साथ मेरे को ढेर सारे स्टोन्स भी चाहिए ताकि मैं स्टोन ब्रिक्स बना के उससे अपने बिल्ड्स बना सकूँ। मैं यहाँ से आयरन ले लेता हूँ एंड गाइस फटाफट से जो जो सामान मेरे को चाहिए मैं कलेक्ट कर लेता हूँ एंड आयरन निकाल लेते हैं यहाँ से। मेरे पास जितने भी रेड स्टोन है वो ख़त्म हो चुके हैं। अब मैंने बहुत पहले जो माइन किया था इन सब रेड स्टोन के ब्लॉक्स को तो फटाफट से इन्हीं को प्लेस करके मैं फॉर्चून से तोड़ता हूँ। सो गाइस फटाफट से सारे के सारे ज़रूरी आइटम्स को मैं कलेक्ट करके इस वाले फार्म को बनाना स्टार्ट कर डालूँगा। सो यस फटाफट से हम सारे के सारे सामान कलेक्ट कर लेते हैं। चलो यार लेट्स गो सारा का सारा सामान मैंने ऑलमोस्ट दस पंद्रह मिनट के अंदर रेडी कर लिया है। आई मीन कलेक्ट कर लिया है। अभी फटाफट से उस वाले काम को कंप्लीट करते हैं। आई मीन सुपर smelter को बनाते हैं। सो ये वो सारा सामान है जो कि मेरे को चाहिए रहेगा। सो चलते हैं। वेट यार, एक लास्ट चीज़ बाकी है जो कि है बैम्बू। एक्चुअली मैं smelter के साथ साथ एक फ्यूल फार्म भी उसके साइड में बनाने वाला हूँ ताकि मेरे को फ्यूल भी लाके ना डालना पड़े। सो गाइस मैं अपने बैम्बू फार्म में आया हूँ। इसको मैंने शलकर फार्म वाले वीडियो में बनाया था, नहीं देखा तो उसको भी जाके देख लो, सब वीडियो जाके देख लो। सो गाइस फटाफट से अभी चल लेते हैं, अभी वर्क कंटिन्यू कर ला आ, करते हैं। सबसे पहले मेरे को एक छोटा सा गड्ढा बनाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे मेरा स्टोरेज एरिया है एंड यहीं से मेरे को वो वाला smelter बनाना पड़ेगा। सो यार फटाफट से मैं बनाना स्टार्ट कर डालता हूँ उस गड्ढे को। आई I mean mean, देखो तुम लोग टाइम लैप्स। भाई साहब आप बोल सकते हो आप कौन हो?
मेरे पीछे ग्यारह मुल्कों की पुलिस पड़ी हुई है।
भाई पता नहीं यार कहाँ डिस्पॉन हो गया ये बंदा, पता नहीं अभी तो ये मेरे सामने ही था। बाहर में जाए वो, मैं अपना काम कर लेता हूँ। तो फिर मेरे को हॉपर्स का सेटअप पहले करना पड़ेगा। सो ये थोड़ा बहुत रॉन्ग मैंने लगाया है तो इसको मैं तोड़ दिया हूँ एंड इसको भी तोड़ डालते हैं। लेट्स गो। यहाँ पर लगने वाला है माइन कार्ट, तो फिर यहाँ पे मैं लगाने वाला हूँ चेस्ट को। एंड इसके ठीक ऊपर मेरे, अबे लगता नहीं है, इसके ठीक ऊपर हॉपर्स लगाने पड़ेंगे मेरे को। तो फिर इसको फटाफट से मैं लगा डालता हूँ। लेट्स गो. ओके, हॉपर्स के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा बहुत डिग आउट कर लिया है। तो सेम टू सेम गाइस इस वाले डायरेक्शन में भी मेरे को थोड़ा सा, यस ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डिग आउट करना है। किससे मैं माइन कर रहा था लॉल यार। तो फिर यहाँ पर और थोड़ा सा एरिया मैं डिग कर लेता हूँ। फ़िलहाल मैंने वो वाला पार्ट डन कर लिया है जिस वाले पार्ट में मेरे को बेसिकली स्मेल्टिंग एरिया बनाना था। एंड फ़िलहाल मैं अभी वो वाला पार्ट कर रहा हूँ जिससे मेरे को अनलिमिटेड फ्यूल मिलेगा यहाँ पे। सो, वो होने वाला है एक बैम्बू फार्म। सो ये देखो यहाँ पे मैंने थोड़ा बहुत ये सेटअप किया है। सो, इसको यहाँ कर डालते हैं एंड बैम्बू फार्म अपना बेसिकली रेडी है। हॉपर वॉपर सॉरी आई मीन वो पिस्टन्स मैंने लगा डाले हैं, बट हाँ इतना पार्ट अभी बाकी रह रहा है। तो मेरे को यहाँ पे पानी डाल देना है। लेट्स गो. एंड मेरे को पानी अब लाना पड़ेगा रिवर से। चलो रिवर से पानी भर लिया है मैंने। चलो यार सब कुछ अभी राइट है, सब कुछ ओके है। फटाफट से मेरे को फ़िलहाल बस और बस बैम्बू फार्म के आसपास ग्लासेस लगाने हैं। सो फटाफट से मैं ग्लासेस लगा डालता हूँ एंड इसको भी थोड़ा बहुत ग्लासेस से रिप्लेस कर डालते हैं। तो फिर गाइस फ़िलहाल यहाँ पे थोड़े बहुत लेदर्स मैंने लगा डाले हैं ताकि मैं ऊपर नीचे आना जाना ट्रेवल कर सकूँ। एंड अब मेरे को कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ग्लासेस लगा डालने हैं। लेट्स गो. एंड एक सेकंड, मैंने ये एक चीज़ गलत कर डाली, इसको फटाफट से तोड़ डालते हैं एंड यहाँ से ग्लासेस लगा डालते हैं गाइस। यहाँ से मैं एक ट्रैप डोर बना चुका है एंड इसको चल के ऊपर लगा डालते हैं। सो गाइस इसी के साथ अपना पूरा का पूरा स्मेल्टर बन के तैयार हो चुका है। सो ये वाली वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में बोलना, लाइक कर डालना वीडियो को, चैनल में नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर डालना। एंड मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वाली वीडियो में। Good bye.